Hello friends, welcome to HR IQ Education. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? I hope क्या बहुत ही अच्छे होंगे, साथ ही साथ आपकी तैयारी भी बहुत ही अच्छी तरीके से चल रहा होगा। तो दोस्तों आज December 31 है, तो ये 2020 का लास्ट डे आज है। तो इस लास्ट डे में हम 2020 का लास्ट वीक का Current Affairs देख लेते हैं, दिसंबर लास्ट वीक का इस वीडियो में। तो इस वीडियो का PDF भी आपको अवेलेबल है फ्रीली, आपको ज्वाइन करना पड़ेगा ये S R S sir official Telegram channel को। तो इस चैनल में इस वीडियो का PDF, जो भी मैं Current Affairs डालता हूँ Weekly Current Affairs, इसका PDF आपको फ्रीली अवेलेबल हो जाएगा। साथ ही साथ अगर आप कोई ये UGCNET code 55 का एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, या फिर UPSC EPFO या फिर IBPS SO HR या फिर कोई भी PSU HR की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसका Labour Laws और HRM, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर और इंडस्ट्रियल रिलेशंस के वीडियो भी मैं अपने यूट्यूब चैनल पर डालता हूं, तो वहां पे आप ये सारे वीडियो आप पा सकते हैं। साथ ही साथ Labour Laws MCQs का PDF, पेड PDF का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो वहाँ पे आपको 18 Labour Laws का मोर देन 600 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, जो कि आपका एग्जाम्स में बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो अभी रिसेंटली कंडक्टेड एग्जाम्स जैसे कि आपका NTA NET का एग्जाम और आपका ESL और आपका DFCCIL, National Seed Corporation Limited और साथ ही साथ जो रेलवेज RRB का मिनिस्टरियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का एग्जाम जो हुआ था वेलफेयर इंस्पेक्टर का, तो वो सारे एग्जाम्स में जो भी Labour Laws आए थे ये इस PDF से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको पूछे गए थे। तो ये PDF आपका आने वाले एग्जाम्स के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि अभी तक जो भी आपका न्यू कोड से कोई भी एग्जाम्स के सिलेबस में अभी तक इंक्लूड नहीं किए गए हैं। ठीक है, मैं ये क्लैरिफाई आपको कर देना चाहता हूँ कि कोई भी एग्जाम्स के सिलेबस में ये जो न्यू कोड्स हैं Labour Laws का ये इंक्लूड नहीं किए गए हैं। तो ये PDF अभी भी आपका बहुत ही हेल्पफुल रहेगा ये सारे एग्जाम्स में जो कि आपका आने वाले हैं, जैसे कि आपका MOIL का एग्जाम्स है और IBPS स्पेशलिस्ट ऑफिसर का एग्जाम्स में है और आपका UPSC EPFO का भी एग्जाम्स है। तो ये सारे एग्जाम्स में आपका ये PDF बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो इसका लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। तो ये एक स्पेशल ऑफर भी चल रहा था इस PDF का, जो कि आपका 12% डिस्काउंट में आपका मिल रहा था ये PDF। तो आज ये स्पेशल ऑफर एंड हो रहा है। अगर आप नहीं खरीदे हैं अभी तक तो अभी आप खरीद खरीद लीजिए, क्योंकि ये कल से ये ऑफर आपका लागू नहीं रहेगा। ठीक है, तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का दिसंबर के लास्ट वीक का Current Affairs. तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आपका पहला क्वेश्चन। तो आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन आपका है, mucormycosis is in news these days, what exactly it is. तो ये म्यूकोरमाइकोसिस ये क्या है exactly? So these are the options, read out the options carefully. It is a vaccine for COVID-19 और ड्रग टू ट्रीट COVID-19 और बैक्टीरियल इन्फेक्शन टू ट्रीट COVID-19 और फंगल इन्फेक्शन लिंक टू COVID-19। तो म्यूकर इसका नाम से ही पता चल रहा है, तो ये एक फंगल इन्फेक्शन है लिंक्ड टू COVID-19। तो इसके रिलेटेड कुछ यहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किए गए हैं, आप PDF से ये जरूर पढ़ लीजिएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is the great conjunction of two planets occurred on 21st December 2020 after 800 years. Which two planets created the great conjunction? तो ये दो प्लैनेट आपका, ये जो ग्रेट कंजंक्शन है यहाँ पे दो प्लैनेट एक ही लाइन पे आ गए थे, तो ये कौन सा दो प्लैनेट है जो कि आपका एक ही लाइन पे आपका आ गए थे? So these are the options and the correct answer will be Jupiter and Saturn. ये एक लाइन पे आ गए थे after 800 years, okay, in December 2021. So the next question is, in which city of Uttar Pradesh a mega leather park will be built with an investment of around 5850 crores? तो उत्तर प्रदेश के कौन से शहर में ये एक मेगा लेदर पार्क ये बिल्ड हो रहा है? तो ये इंडिया का first, it is the first leather park to be built in a city. तो ये कौन सी सिटी में ये आपका बिल्ड हो रहा है? तो ये आपका कानपुर में बिल्ड हो रहा है। Option C is the correct answer here. Okay, then the next question, recently India became the third country in the world to build advanced hypersonic wind tunnel test facility after America and Russia. तो इंडिया यहाँ पे थर्ड कंट्री बन चुका है after USA and Russia to build advanced hypersonic wind tunnel test facility. तो ये कौन से शहर में बिल्ड किया गया है? ओके, तो it is built in Hyderabad which is in Telangana. तो तेलंगाना के सीएम है के चंद्रशेखर राव और इसका कैपिटल है आपका Hyderabad. Then the next question is, who has been conferred with the 2020 ASSOCHAM Enterprise of the Century Award? तो ये किसको ये कन्फर किया गया है? तो ये जो प्राइज है ये आपका पीएम नरेंद्र मोदी ने कन्फर किया है। ये किसको? रतन टाटा जी को ये प्राइज मिला है, ASSOCHAM Enterprise of the Century Award ये इस साल दिया गया है, ठीक है। तो next question, name the winner of the Pandit Deendayal Upadhyay Telecom Skill Excellence Award. तो ये जो एक अवार्ड दिया गया है Pandit Deendayal Upadhyay Telecom Skill Excellence Award, तो ये इसका विनर कौन है? तो इसका विनर है आपका श्रीनिवास करणम, ठीक है। तो ये बेंगलुरु के रहने वाले हैं। तो इनका एक मोबाइल जो आपका है ब्रांड सी मोबाइल का, इसका एक solution, technical solution, customise technical solution ये डेवलप कर चुके हैं, तो इसके लिए इनको ये अवार्ड आपका मिला है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, M G Vaidya senior RSS spokesperson who has recently passed away was a veteran scholar of, तो ये एम जी वैद्य कौन से लैंग्वेज के वेटरन स्कॉलर हैं? So these are the options and the correct answer is Sanskrit. Okay, then the next question is, in which of the following state in which of the following state centre of excellence for skill development in the power sector has inaugurated? तो ये कौन से स्टेट में ये इनाग्रेट किया गया है? तो ये आपका हरियाणा में इनाग्रेट किया गया है, गुरुग्राम में। तो हरियाणा का जो चीफ मिनिस्टर है इनका नाम है मनोहर लाल खट्टर, ठीक है।
Then the next question is which of the following state government launched a special campaign जिनका नाम है Virasat natural succession to curb property and land related disputes in rural areas. तो ये एक कैंपेन, स्पेशल कैंपेन यहाँ पे लॉन्च किया गया है। कौन से स्टेट गवर्नमेंट ये कैंपेन लॉन्च किया है, ठीक है, वरासत कैंपेन, ठीक है, टू कर्ब, ये भी आपको याद रखना है, ये वरासत कैंपेन किसके लिए लॉन्च किया गया है, to curb property and land related disputes in rural areas. Okay, तो इसका आंसर है आपका यूपी, ठीक है, उत्तर प्रदेश इसका आंसर है। यूपी का सीएम है आपका योगी, योगी आदित्यनाथ जी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है gatka, which one of the four indigenous games to be part of Khelo India. तो ये गटका यहाँ पे इंक्लूड किया है to be part of Khelo India Youth Games 2021, has its origin from which of the following states. तो ये गटका जो गेम है खेलो इंडिया में रिसेंटली इंक्लूड किया गया है, 2021 में होगा। तो ये गेम का ओरिजिन कौन से स्टेट में आपका हुआ था, ठीक है, तो इसका ओरिजिन आपका हुआ था पंजाब में। पंजाब का कैपिटल आपका है चंडीगढ़ और इसका जो सीएम है इनका नाम है कैप्टन अमरिंदर सिंह, ठीक है। Then the next question is who among the following won gold in the women's category at the Cologne boxing world cup. तो यहाँ पे कोलोन में बॉक्सिंग वर्ल्ड कप हो रहा है, तो यहाँ पे रिसेंटली कौन यहाँ पे वुमेन्स कैटेगरी में इंडिया का गोल्ड जीत चुके हैं। So these are the options and the correct answer to this question is both Manisha Mon and Simranjeet Kaur, option A and B. So option D is the correct answer here. Then the next question is who among the following has won BBC Sports Personality of the Year Award 2020। तो यहाँ पे इस साल के लिए बीबीसी स्पोर्ट्स पर्सनालिटी हर साल दिया जाता है, तो इस साल के लिए किसको ये अवार्ड दिया जा रहा है, तो रोजर फेडरर या फिर माइकल जॉर्डन या फिर उसेन बोल्ट या फिर माइकल फेल्प्स या फिर Lewis Hamilton. So the correct answer to this Lewis Hamilton, क्योंकि ये इस साल बहुत सारे जो आपका रेसिंग होता है तो इस साल बहुत सारे रेसिंग ये जीत चुके हैं, F one formula one racing. तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है name the Indian bank which launched a unique variant of a contactless debit card under the name RuPay Select in association with the National Payments Bank, National Payments Corporation of India, NPCI के साथ ये एसोसिएट करके रुपे सिलेक्ट ये कॉन्टैक्टलेस डेबिट कार्ड ये इंडियन एक इंडियन बैंक है ये प्रोड्यूस किया है, तो लॉन्च किया है। तो ये कौन से बैंक ये जो RuPay select debit card launch किया, तो ये आपका option A Central Bank of India ने ये लॉन्च किया है, किसके साथ मिलके, एनपीसीआई के साथ मिलके, RuPay Select. Okay, so let's go to the next question. Question number 14 is India and Vietnam recently signed how many number of agreements during the virtual summit 2020। तो इस साल यहाँ पे वियतनाम के साथ हमारा एक वर्चुअल समिट हुआ था, तो यहाँ पे कितने एग्रीमेंट्स यहाँ पे साइन किए गए, यहाँ पे 7 एग्रीमेंट साइन किए गए। तो वियतनाम का कैपिटल आपका है हनोई, ये सारे एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको याद रखना चाहिए। और इसका करेंटी है, करेंसी है आपका डोंग, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, in which union territory prime minister Narendra Modi launched Sehat health insurance scheme on twenty six December. तो 26 दिसंबर को यहाँ पे एक हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम यहाँ पे लॉन्च किया गया है। ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे कौन सा यूनियन टेरिटरी में लॉन्च किया गया है? ये आपका प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी मोदी ने यहाँ पे लॉन्च किया है जम्मू एंड कश्मीर में। तो जम्मू एंड कश्मीर का आपका लेफ्टिनेंट गवर्नर है करंटली मनोज सिन्हा जी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, who has been appointed as the head of the high level committee formed by the government to commemorate the 125th birth anniversary of Netaji Subhash Chandra Bose. तो यहाँ पे नेताजी सुभाष चंद्र बोस के one one twenty fifth birth anniversary जो आपका होता है जनवरी ट्वेंटी थर्ड को हर साल मनाया जाता है इनका बर्थ एनिवर्सरी। तो यहाँ पे एक हाई लेवल कमेटी यहाँ पे गठन किया गया है जो कि अपॉइंटेड यहाँ पे होंगे अमित शाह, ठीक है, हाई लेवल कमेटी का हेड, ठीक है, अमित शाह आपका होम मिनिस्टर हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, सुभाष चंद्र बोस, एक मैं आपके लिए एक क्वेश्चन रखूंगा, सुभाष चंद्र बोस जी का बर्थ प्लेस कौन सा है? ये आपको आपका जो कमेंट सेक्शन है यहाँ पे आपको लिखना है सुभाष चंद्र बोस जी का बर्थ प्लेस कौन सा है। यहाँ पे आपको गूगल करना नहीं है, बस अपने मेमोरी के हिसाब से आप लिखिए बर्थ प्लेस, जो सिटी है बर्थ का, ये सुभाष चंद्र बोस जी का कौन सा है सिटी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, name the Indian leader who has been honoured with the Legion of Merit, ठीक है। तो यहाँ पे लीजियन ऑफ मेरिट आपका यूएसए का हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड है। ये कौन से इंडियन लीडर को यहाँ पे ऑनर किया गया है? तो यहाँ पे आपका श्री नरेंद्र मोदी जी को यहाँ पे Legion of Merit award honour किया गया है। तो यूएसए का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड भी है, उसका नाम है आपका प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम, ठीक है, यूएसए का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड। तो जो बाइडेन को मिला था जब वहाँ पे आपका प्रेसिडेंट थे बराक ओबामा जी, तो वहाँ पे जो बाइडेन को मिला था यूएसए का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जो कि आपका है प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, India's first gender data hub will be set up in. तो फर्स्ट जेंडर डाटा हब यहाँ पे इंडिया का कौन से यहाँ पे स्टेट में सेटअप किया जा रहा है? तो यहाँ पे केरला में ये सेटअप होगा। तो केरला के सीएम तो आपका है पिनाराई विजयन और इसका जो गवर्नर है इनका नाम है आरिफ मोहम्मद खान। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, Infinite India is an online portal launched by which bank for the foreign companies who want to expand their business in India. तो इनफाइनाइट इंडिया एक ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया है, कौन सी बैंक ने ये पोर्टल को लॉन्च किया है? तो इस पोर्टल के थ्रू आपका फॉरेन कंपनी को बिजनेस एक्सपांड करने में ये पोर्टल हेल्प करेगा। तो ये आपका आईसीआईसीआई बैंक यहाँ पे ये पोर्टल लॉन्च किया गया है आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा, ठीक है। तो आईसीआईसीआई बैंक का हेडक्वार्टर्स आपका मिलेगा मुंबई में और आईसीआईसीआई बैंक का जो चेयरमैन है करंटली गिरीश चतुर्वेदी, गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, What is the theme of twelfth Griha? तो गृह का फुल फॉर्म यहाँ पे है green rating for integrated habitat assessment. तो ये समिट का थीम क्या है? ठीक है, तो ये समिट का आपका थीम है, तो इसका थीम है आपका रिजुविनेटिंग रेजिलिएंट हैबिटेट्स, गृह का थीम है। तो गृह जो है इसका आपका हेडक्वार्टर्स मिलेगा न्यू दिल्ली में, हेडक्वार्टर्स नहीं, इसका जो हुआ था ये समिट, तो ये समिट हुआ था आपका न्यू दिल्ली में। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है a new book titled COVID nineteen सभ्यता का संकट और समाधान, crisis of civilization and solutions, इसका ऑथर यहाँ पे कौन है? तो इसका ऑथर है कैला, कैलाश सत्यार्थी जी, जो कि आपका लास्ट टाइम इंडिया के नोबेल प्राइज विनर थे कैलाश सत्यार्थी। तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि कैलाश सत्यार्थी कौन से फील्ड में नोबेल प्राइज जीते थे इंडिया के लिए। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो कोई भी गूगल नहीं कीजिएगा, अपने आइडिया के हिसाब से आप बताइए कि कैलाश सत्यार्थी कौन से फील्ड में आपका नोबेल प्राइज जीते थे। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है housing and urban affairs minister Hardeep Singh Puri has launched, ये एक पोर्टल लॉन्च किए हैं, एक new web portal and mobile app on good governance day. तो गुड गवर्नेंस डे के दिन ये एक न्यू वेब पोर्टल यहाँ पे लॉन्च किए हैं आपका हरदीप सिंह पुरी, ये आपका housing and urban affairs minister हैं। तो इसका नाम क्या है, ये पोर्टल का नाम, नाम ये पोर्टल का नाम है आपका ई संपदा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देवेंद्र फडणवीस जो कि आपका फॉर्मर चीफ मिनिस्टर हैं आपका महाराष्ट्र का, ये एक बुक यहाँ पे रिलीज किए हैं, अयोध्या इस बुक का नाम है। तो ये बुक का ऑथर कौन है, इस बुक को कौन लिखे हैं? These are the options here and the correct answer will be Madhav Bhandari, Madhav Madhav Bhandari ji. तो माधव भंडारी कौन है? ये ये बीजेपी के स्पोक्स पर्सन है, बीजेपी पॉलिटिशियन है महाराष्ट्र के। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है cabinet approved the merger of, ये कितने government run film and media units को मर्जर के लिए ये अप्रूव कर दिया है कैबिनेट ने? यहाँ पे फोर इसका आंसर है। तो चार government run film and media units को ये मर्जर के लिए अप्रूव कर दिया है। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिए गए हैं, कौन से कौन से हैं, the films division, the directorate of film festivals, the national film archives archives of India and the autonomous body children film society. तो ये सारे मर्ज किए जाएंगे नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के साथ। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है Amar Singh college which was recognised with award of merit. तो अमर सिंह कॉलेज को अवार्ड ऑफ मेरिट के लिए चुना गया है बाय यूनेस्को। ये कौन से शहर में लोकेटेड है अमर सिंह कॉलेज? ठीक है, ये आपका ऑप्शन है, तो इनमें से आपका करेक्ट आंसर होगा श्रीनगर, जम्मू कश्मीर के जो कैपिटल है श्रीनगर, तो यहाँ पे ये अमर सिंह कॉलेज लोकेटेड है। तो यूनेस्को यूनेस्को का हेडक्वार्टर्स आपको मिलेगा पेरिस में, फ्रांस का पेरिस में आपका यूनेस्को का हेडक्वार्टर्स मिलेगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है Which player has been named the captain for the ICC ODI team of the decade? तो आईसीसी ने अभी रिलीज किया है अपना ODI team of the decade, क्योंकि अभी 2020 तो खत्म हो रहा है, तो इसीलिए ODI team of the decade, test team of the decade, ODI player of the decade, test player of the decade, okay, and cricketer of the decade. और वुमेन के कैटेगरी में भी ये सारे आपका जो अवार्ड दिया गया है। तो ये आपका आईसीसी का ODI team of the decade का कैप्टन यहाँ पे चुना गया है एम एस धोनी को, ठीक है। तो यहाँ पे और एक क्वेश्चन है, रशियन प्लेयर, रशियन प्लेयर का नाम यहाँ पे पूछा गया है जो कि रिसेंटली बैन कर दिया गया है from badminton for betting and fixing charges. तो ये सारे चार्जेस में इनको बैन किया गया है। इनका नाम क्या है? इनका नाम है निकिता खाकिमोव। तो बैडमिंटन का जो वर्ल्ड फेडरेशन होता है इसका हेडक्वार्टर्स आपको मिलेगा कुआलालंपुर में, और यहाँ पे आपका टोटल 194 मेंबर यहाँ पे मेंबर एसोसिएशन से बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन में, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, which player has been named as the skipper of latest ODI test team of the decade. तो आईसीसी का जो latest ICC test team of the decade, sorry it is ICC test team of the decade. तो आईसीसी का जो test team of the decade है इसका कैप्टन यहाँ पे किसको सिलेक्ट किया गया है? इसका कैप्टन है विराट कोहली। तो विराट कोहली का, विराट कोहली को ये भी अवार्ड मिला है कि ओडीआई आईसीसी का ODI cricketer of the decade Virat Kohli को मिला है। और, और एक अवार्ड भी मिला है Garry Sobers cricketer of the decade. Garry Sobers का जो प्राइस मिला था, ये जो मतलब ये बहुत ही प्रेस्टिजियस प्राइस है, आईसीसी का, आईसीसी का नंबर वन प्राइस इसको ही बोला जाता है। तो विराट कोहली को ये प्राइस मिला है, ठीक है। तो आईसीसी का test player of the decade आपको मिला है स्टीवन स्मिथ को, ऑस्ट्रेलिया के हैं ये test player of the decade. तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, the first ever fully automated driverless train service in India has been inaugurated in which city by PM Modi. तो यहाँ पे फर्स्ट एवर फुल्ली ऑटोमेटेड मतलब यहाँ पे कोई भी ड्राइवर यहाँ पे नहीं होगा, ट्रेन सर्विस यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे इनाग्रेशन किया गया है मोदी जी के द्वारा कौन से शहर में? तो यहाँ पे ये न्यू दिल्ली हमारे कैपिटल में यहाँ पे इनाग्रेट किया गया है ट्वेंटी एट्थ दिसंबर को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, PM Modi has recently flagged off the one hundred Kisan Rail of India. This new service has been started to link which states. तो यहाँ पे कौन से स्पेशली ये क्वेश्चन आपका है, कौन से स्टेट से शुरू होकर कौन से स्टेट तक, स्टेट तक ये जो रेल सर्विस है ये चलेगा। तो ये आपका महाराष्ट्र से शुरू होकर वेस्ट बंगाल तक चलेगा, ठीक है। तो option D is the correct answer here. Then the next question is, who is the author of the book Sutrani Sutrani Vedachi Sutrani Vednachi Sutra एक अनुभव। तो इसका ऑथर यहाँ पे कौन है? इसका ऑथर है डॉक्टर रूपा चारी, ठीक है। तो next question, who has won the title of Sir Garfield Sobers award for ICC male cricketer of the decade. तो यही अवार्ड के बारे में मैंने आपको बताया था। तो इसका विनर है विराट कोहली। ये माना जाता है आईसीसी का प्रेस्टिजियस, सबसे प्रेस्टिजियस अवार्ड, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है Arya Rajendran has been elected as the youngest mayor in India. तो इनको इंडिया का यंगेस्ट मेयर के रूप में इलेक्ट किया गया है, तो ये कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं? तो ये आपका केरला से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपका 21 years of age, such a tremendous achievement it is. Then the next question is in pursuit of justice the autobiography of, ये एक ऑटोबायोग्राफी है, ये किसका ऑटोबायोग्राफी है? तो ये राजिंदर सच्चार का ऑटोबायोग्राफी है, इन परस्यूट ऑफ जस्टिस, ठीक है। तो next question is, it is the last question of this video. तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए, और अगर आपको मंथली Current Affairs भी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बता, लिख कर बताइए। तो मैं जो भी Weekly Current Affairs इसको कंबाइन करके सोच रहा हूँ कि मंथली टॉप 100 Current Affairs आपको दूँ, ठीक है। तो आपका ओपिनियन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइए, ठीक है। तो last question of this video, which of the following states got India's first hot air balloon safari? तो यहाँ पे कौन से स्टेट इंडिया का first hot air balloon safari यहाँ पे, तो ये आपका मध्य प्रदेश आपका आंसर है। मध्य प्रदेश के सीएम आपका है शिवराज सिंह चौहान, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपका दिसंबर लास्ट वीक का Current Affairs. तो ये जो बालन वाइल्ड लाइफ सफारी है ये आपका बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में ये आपका किया गया है, मध्य, मध्य प्रदेश के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, जो फॉरेस्ट मिनिस्टर हैं विजय शाह जी के द्वारा, ठीक है। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा, और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाइए। तो दोस्तों have a good day and have a very happy new year. God bless you.